Good morning everybody. कल के लेक्चर में बात यहाँ तक पहुँची थी कि एंजियोस्पर्म का फीमेल गैमेटोफाइट यानी embryo sac seven cell eight nucleate structure होता है। आज बात को उसी के आगे बढ़ाते हैं, एम्ब्रियो सैक और ओव्यूल के STRUCTURE को एक साथ पढ़ते हैं। मैच्योर ओव्यूल में एक स्टॉक होता है जिसे फ्यूनिकुलस या फ्यूनिकल कहते हैं, और ओव्यूल की बॉडी होती है जिसे न्यूसिलस कहते हैं। न्यूसिलस के बेसल पार्ट को चलाजा कहते हैं। जिस पॉइंट पर फ्यूनिकुलस और न्यूसिलस अटैच होता है उस पॉइंट को हाइलम कहते हैं। ओव्यूल के अंदर एक इंटेगुमेंट हो सकता है, जैसा कि पहले बताया था गैमोपिटाइली की फैमिली में। दो इंटेगुमेंट्स हो सकते हैं पॉलीपिटाइली और मानोकॉट्स की फैमिली में, और कोई भी इंटेगुमेंट नहीं होता है पैरासिटिक प्लांट्स में। अगर ओव्यूल में एक इंटेगुमेंट होता है तो इसके लिए टेक्निकल टर्म है यूनिटेगमिक, और अगर दो इंटेगुमेंट होता है तो टेक्निकल टर्म है बाईटेगमिक, और अगर कोई इंटेगुमेंट नहीं होता है तो ऐसे ओव्यूल को कहते हैं एटेगमिक। इस न्यूसिलस के अंदर माइक्रोपाइलर एंड की तरफ एम्ब्रियोसैक होता है। एम्ब्रियोसैक में भी माइक्रोपाइलर एंड की तरफ एग अपरेटस होता है। एग अपरेटस के सेंट्रल सेल को कहते हैं एग, और दोनों लेटरल सेल्स कहलाते हैं सिनर्जिड्स। सिनर्जिड्स के अंदर कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस पाए जाते हैं माइक्रोपाइलर एंड की तरफ। इस फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस का नाम दिया गया है फिलीफॉर्म अपरेटस। तो एक वर्ड हुआ एग अपरेटस, दूसरा वर्ड पढ़ रहे हैं फिलीफॉर्म अपरेटस। इस फिलीफॉर्म अपरेटस से एक केमिकल का सिक्रीशन होता है जिसके रिस्पांस में पॉलन ट्यूब का मूवमेंट होता है टुवर्ड्स एम्ब्रियोसैक। इस एम्ब्रियोसैक के अंदर तीन एंटीपोडल्स पाए जाते हैं टुवर्ड्स चलाजा और एक डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस जिसे डिफिनिटिव न्यूक्लियस भी कहते हैं, ये सेंटर में पाया जाता है। कुछ ओव्यूल्स में ग्रुप ऑफ सुबेराइज्ड या लिग्निफाइड सेल्स पाए जाते हैं below the embryo sac in the chalazal region.
इस सुबेराइज या लिग्निफाइड सेल्स जो एम्ब्रियोसैक के नीचे होता है उसका नाम दिया गया हाइपोस्टेस। इसी तरीके से कुछ ओव्यूल्स में यही लिग्निफाइड या सुबेराइड सेल्स एम्ब्रियोसैक के ऊपर पाए जाते हैं एट the micropylar and, इसका नाम दिया गया एपीस्टेस। कुछ ओव्यूल्स में एक स्पेशल टाइप का STRUCTURE डेवलप करता है जो पॉलन ट्यूब के पाथ को डायरेक्ट करता है टुवर्ड्स एम्ब्रियोसैक। इस स्पेशल STRUCTURE का नाम दिया गया ऑब्टूरेटर। ये हुआ ओव्यूल का STRUCTURE. अब हम लोग पढ़ते हैं TYPES OF OVULE। पिछले लेक्चर में पढ़ा था ओव्यूल दो तरीके के होते हैं, टीन्यून्यूसिलेट और क्रैसीन्यूसिलेट। ये दोनों टाइप डेवलपमेंट की बेसिस पर थे। अब जो टाइप पढ़ रहे हैं ये रिलेटिव पोजीशन की बेसिस पर है कि माइक्रोपाइल, चलाजा और फ्यूनिकुलस की पोजीशन क्या है। इसमें पहला टाइप है आर्थोट्रॉपस या एट्रॉपस ओव्यूल। आर्थोट्रॉपस ओव्यूल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कंपलसरी सवाल में पूछा गया है। आर्थोट्रॉपस या एट्रॉपस, ऐसा ओव्यूल जिसमें माइक्रोपाइल, चलाजा और फ्यूनिकुल ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन में हो, 180 डिग्री पे हो, तब इस ओव्यूल को कहते हैं आर्थोट्रॉपस। क्योंकि माइक्रोपाइल और फ्यूनिकुल एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं इसलिए इसे स्ट्रेट ओव्यूल भी कहते हैं। यही सबसे ज़्यादा प्रिमिटिव टाइप का ओव्यूल है। दूसरे टाइप का ओव्यूल कहलाता है एनाट्रॉपस। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी जो है कंपलसरी सवाल में पूछा गया है। एना का मतलब ही होता है उल्टा। अभी हमने पढ़ा स्ट्रेट ओव्यूल सीधा, इसी को उल्टा कर दिया जाए, यानी माइक्रोपाइल और फ्यूनिकुलस एक दूसरे के पास पास आ जाए। जब माइक्रोपाइल और फ्यूनिकुलस एक दूसरे के पास पास होते हैं तो वो ओव्यूल कहलाता है एनाट्रॉपस। यही सबसे ज़्यादा कॉमन और सबसे ज़्यादा एडवांस टाइप का ओव्यूल है। तीसरे टाइप का ओव्यूल कहलाता है हेमी एनाट्रॉपस या हेमीट्रॉपस। हेमी का मतलब ही होता है आधा, एना का मतलब होता है इन्वर्टेड, उल्टा। तो ऐसा ओव्यूल जो आधा उल्टा हो, तो जब ओव्यूल आधा उल्टा होगा तो माइक्रोपाइल की पोजीशन होगी at the right angle to the funiculus. तो जब माइक्रोपाइल फ्यूनिकुलस के राइट एंगल पर हो तब वो ओव्यूल कहलाता है Hemi anatropous. Next type का ओव्यूल है कैम्पाइलोट्रॉपस। कैम्पाइलोट्रॉपस में ओव्यूल की बॉडी तो कर्व्ड होती है मगर एम्ब्रियो सैक में कोई कर्वेचर नहीं होता, एम्ब्रियो सैक स्ट्रेट होता है। अगर ओव्यूल की बॉडी भी कर्व्ड हो और साथ ही साथ एम्ब्रियो सैक भी कर्व्ड हो, यानी दोनों चीजें कर्व्ड हो, तब उस ओव्यूल को कहा जाता है एम्फीट्रॉपस। एम्फी का मतलब ही होता है बोथ, तो बोथ में क्या हुआ, ओव्यूल की बॉडी और एम्ब्रियो सैक। अब एम्ब्रियो सैक का कर्वेचर इतना ज्यादा होता है कि इसका शेप हो जाता है हॉर्स शू शेप। लास्ट टाइप का ओव्यूल है सर्सिनोट्रॉपस। सर्सिनेट वर्नेशन पढ़ा गया था सेकेंड सेमेस्टर में कि फर्न कि उसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, साइकस की यंग लीव में होता है। सर्सिनोट्रॉपस, सर्सिनेटली क्वाइल्ड, तो इसमें ओव्यूल जो है ये पहले इन्वर्टेड होता है और फिर स्ट्रेट हो जाता है, जिसकी वजह से माइक्रोपाइल फिर ऊपर की तरफ आ जाता। सर्सिनोट्रॉपस ओव्यूल कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कैक्टेसी फैमिली का। ये छह टाइप के जो ओव्यूल हैं, आर्थोट्रॉपस, एनाट्रॉपस, हेमीट्रॉपस, कैम्पाइलोट्रॉपस, एम्फीट्रॉपस और सर्सिनोट्रॉपस। ये डायग्राम से आपको और क्लियर हो जाएंगे। आर्थोट्रॉपस, माइक्रोपाइल और फ्यूनिकुलस एक स्ट्रेट लाइन में है, एनाट्रॉपस उल्टा, माइक्रोपाइल और फ्यूनिकुलस एक दूसरे के करीब करीब हैं। हेमीट्रॉपस यानी आधा उल्टा, तो माइक्रोपाइल फ्यूनिकुलस के राइट एंगल पर है। कैम्पाइलोट्रॉपस ओव्यूल की बॉडी तो कर्व्ड है मगर एम्ब्रियो सैक स्ट्रेट है। एम्फीट्रॉपस में ओव्यूल की बॉडी भी कर्व्ड है, एम्ब्रियो सैक भी कर्व्ड है। ओव्यूल का कर्वेचर इतना ज़्यादा है कि एम्ब्रियो सैक का शेप हॉर्सशू शेप है। और सर्सिनोट्रॉपस में ओव्यूल पहले उल्टा हुआ और फिर सीधा हुआ। ये डायग्राम है, इनसे और ये क्लियर हो जाएगा अकाउंट। Thank you.